तो दूस्तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं हमारे realme c3 का unboxing तो चलिए दूस्तो वीडियो शुरू करते हैं और अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मन पूल ला तो दूस्तो यह हमारा realme c3 phone Edwards ओपन कर लेते तो दूस्तो यहां पर यह हमारे पास phone है frozen blue color में तो चलिए दुस्तो इसे open करके देख लेते हम यह पर कि कुंध यहां पर open हो चुका और यहां पर दोस्तों में open होने के साथ में यहां पर एक section देखने को मिल जाता है तो यहां पर सीमेज एक टेट टोल देखने को मिल जाता है और यहां पर कुछ guide वगिरा में देखने को मिल जाता है तो दोस्तों इसे side में रखते हैं और यहां पर आ जाते तो हमारा phone देखने को मिल जाता ह अखिसर आउगा आई तो दोश्तो काफी बड़ी आर लग रहा है हमारा फोन यहां पर फ्रोजेन ब्लू कलर में रिंए तो चल्लिन दोस्तों हम इसे स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तों इसे साइट में रख देते हैं और बॉक्स कांटेंट देख लेते हैं दूसरे यहां पर तो दोस्तों यहां पर हमें चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि दूस्तों नॉर्मल सा टेन वोट का चार्जर है और यहां पर दोस्तों हमें केबल देखने को मिल जाता है जो नॉर्मल सी USB केबल है वही देखने को मिल जाती है तो दूस् वाली डिस्पले देखने को मिल जाती है और अगर हम देखती है दोस्तों यहां पर तो हमें polycarbonate body देखने को मिल जाती है और दिस फोन के कैमरे में बात करते हैं तो back में 12 लेस्टॉ मीगा पिक्सल का कैमेरा देखने को मिलता है और front में दोस्तो हमेंस selfie में 5 megapixel की selfie देखने को मिल जाती है और दोस्तों अगर हम यहां पर ऊपर की तरफ देखते हैं इस phone में तो कुछ नहीं है यहां पर और दोस्तों अगर यहां पर हम left side में देखते है तो यहां पर volume keys और दोस्तों SIM card tray भी है और दोस्तों यहां पर right side में power on off key है और नीचे अगर देखते हैं तो यहां पर दोस्तों charging port speaker grill और दोस्तों 3.5 mm headphone jack भी दिखने को यहां पर दोस्तों में मिल जाता है तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं SIM card tray क्या हमारी dedicated है या फिर है hybrid दोस्तों आपको बता देता हूं किया यहां पर हमारी SIM card tray dedicated है या hybrid तो दोस्तों यहां पर dedicated SIM card tray देखने को मिल जाती है हम दो SIM card और एक memory card में इनसर्ट कर सकते इस फोन में तो दोस्तों आपको एक को मिल जाती है इस फोन में और दूसरे भी कहीं सारे लेटेस हमें फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जैसे फेस अनलॉक है तो दोस्तों वह भी मैंने सेट करा हुआ यहांपर मैं आपको बता लिता हूं उसकी स्पीड तो दोस्तों काफी फास्ट खुल जा रहा है आप दे